एक के बाद एक अपनी हरकतों से Pakistan बाज नहीं आ रहा है। पहले पीओके में Gilgit और Baltistan में चुनाव की बात और अब Kashmir का राग। Pakistan के Army Chief Raheel Sharif की ओर से Kashmir को दोनों देशों के बंटवारे का अधूरा एजेंडा करार देने पर भारत ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। सरकार की ओर से ऐसे बयानों को सिरे से खारिज कर दिया गया है।
I think this is the notion that they'll keep harboring. They can keep harboring wrong notions. It doesn't make any difference to the actual conditions that are there.
Well known, I don't want to respond uh, to this statement because uh, I don't want to give value to this kind of unwanted uh, statements by reacting to it.
तमाम राजनीतिक दलों ने भी बयान की कड़ी निंदा की है।
It doesn't matter in any way what he says because we don't take note of all this. It doesn't change the ground reality. The fact is that Jammu and Kashmir is an integral part of India, and the only thing that needs to be discussed is how to get the illegally occupied territories back from Pakistan.
Pakistan द्वारा बार बार Kashmir को लेकर और भारत के मामलों में गैर वाजबी दखलंदाजी की जा रही है। न केवल ये हम इसकी भर्त्सना करते हैं, परंतु मोदी सरकार से ये अनुरोध करते हैं कि वो संज्ञान लें।
इससे पहले Gilgit और Baltistan में Pakistan की ओर से 8 जून को चुनाव कराए जाने की घोषणा का भी भारत ने कड़ा विरोध किया। सरकार ने इसे पाक की गैर कानूनी हरकत करार दिया है।
External Affairs Ministry has made a statement very categorically clear that Pakistan activities in POK is illegal. So, as per the stand of uh, MEA, we all abide by that. That is the Indian stand.
विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने भी साफ कहा है कि Gilgit और Baltistan क्षेत्र सहित समूचा जम्मू Kashmir राज्य भारत का अभिन्न अंग है। उन्होंने Gilgit और Baltistan में 8 जून को हो रहे चुनाव को Pakistan द्वारा उन पर अपने जबरन और अवैध कब्जे को छद्म आवरण देने की कोशिश करार दिया। इस बीच आईबी के पूर्व प्रमुख सैयद आसिफ अली इब्राहिम को पश्चिम एशिया और अफगानिस्तान और Pakistan क्षेत्र का विशेष प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। खबरों के मुताबिक Pakistan इससे चिंतित है। Pakistan भले ही तमाम नापाक हरकतें कर रहा हो, लेकिन भारत सरकार पूरी तरह से मुस्तैद है और रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने कुछ दिन पहले साफ कहा था कि देश की हिफाजत के लिए सरकार किसी भी हद तक जाने को तैयार है। News night desk, DD news.